सीबीएसई बोर्ड के द्वारा आयोजित होने वाली सीटेट जुलाई 2023 को पास करना आपके लिए पहले के सीटेट की परीक्षाओं की तुलना में ज़्यादा आसान होगा। इसका रीजन क्या है ये जानना और समझना आपके लिए बेहद ज़रूरी है अगर आप अभी CTET 2023 के लिए तैयारी कर रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। सीबीएसई बोर्ड के द्वारा जो दिसंबर 2021 में परीक्षा का आयोजन किया गया था, मतलब कि इस बार जो दिसंबर में हुआ था उसके पहले वाले की मैं बात कर रहा हूँ, यानी पहला, पहली बार जब ऑनलाइन परीक्षा हुआ था तो उसके सारे पेपर इनकी वेबसाइट पर डाल दिए गए थे 1 अप्रैल 2022 को। लेकिन जो 22 दिसंबर 2022 वाला पेपर हुआ है ऑनलाइन वाला, ये पेपर मई में हम लोग हैं, लेकिन अभी तक इनके द्वारा वेबसाइट पर नहीं डाला गया है। और जो पुराना पेपर था 2021 वाला उसको भी रिमूव कर लिया गया है। ये ऐसा नहीं है कि ये, अ, जानबूझ करके सीबीएसई भूल गई है या फिर नहीं डाल रही है, ऐसा इसलिए है क्योंकि सीबीएसई बोर्ड इस बात के लिए तैयार नहीं थी कि जुलाई में परीक्षा का आयोजन होगा। जैसा कि मैंने आपको पहले भी अवगत कराया था कि इसको लेकर के एक समीक्षा बैठक हुई थी केंद्र सरकार में और शिक्षा विभाग में, एमएचआरडी मिनिस्ट्री में, कि सीबीएसई बोर्ड जिस प्रकार से पहले दो बार परीक्षा का आयोजन होता था उसी के तर्ज पर इस बार भी दो बार परीक्षा का आयोजन होगा। हालांकि अगर ये परीक्षा ऑफलाइन होती और केवल एक पेपर सेट करना रहता तब इतनी तामझाम नहीं रहती, लेकिन चूंकि 24-25 शिफ्ट में परीक्षाएं होती हैं और इस बार आप देखेंगे तो तुरंत सीटें भर चुकी हैं। उत्तर प्रदेश में अधिकांश जिलों की सीटें फुल हो चुकी हैं, बिहार की लगभग सभी सीटें फुल हो चुकी हैं। तो आपको देखने में और इन सभी को देखने के बाद ये स्पष्ट हो जाएगा कि आवेदन भर करके आ रहे हैं और दबा करके इस बार भी आवेदन हो रहे हैं। तो ये तो तय है कि इस बार भी कम से कम 24-25 शिफ्ट में परीक्षाएं होंगी। तो इतनी कम समय में, चूंकि सीबीएसई बोर्ड को इस बार अभी पेपर सेट करने का मौका ही नहीं मिला, आप लोग देखे होंगे कि मार्च में इनका रिजल्ट घोषित होता है और अप्रैल लास्ट वीक में इनके द्वारा नोटिफिकेशन जारी हो जाता है और इसके लिए परीक्षाएं भी 2 महीने बाद ही शुरू हो जाएंगी, अ, जुलाई अंतिम सप्ताह तक। तो इन सबको देखते हुए सीबीएसई बोर्ड के पास समय ही नहीं है कि 24-25 शिफ्ट के पेपर सेट करें और वो भी 22 लैंग्वेज के ऑप्शन पूछे जाते हैं, तो 22 लैंग्वेज के लिए भी पेपर अलग से सेट करना है। अ, तो 22 लैंग्वेज का और फिर 24-25 शिफ्ट का, इतनी ज़्यादा संख्या में पेपर सेट करना इतने कम समय में किसी के लिए भी पॉसिबल नहीं होगा। इसलिए सीबीएसई बोर्ड ने ये प्लान किया होगा कि जो पहले के 2021 वाले ऑनलाइन पेपर थे और 2022 वाले ऑनलाइन पेपर हैं, 24 शिफ्ट में 2021 में पेपर हुआ था और 24-25 शिफ्ट में 2022 में पेपर हुआ है, तो लगभग 50 सेट हो जाता है दोनों मिलाकर के। तो 50 सेट में से ही वो पेपर के क्वेश्चंस को इधर-उधर करके आने वाले 2023 जुलाई वाले पेपर में सेट करके देंगे। इसीलिए जो इनका ऑनलाइन पेपर था 2021 वाला, इसको भी इन्होंने वेबसाइट से रिमूव कर दिया है। इसके अलावा दो हज़ार वाला जो पेपर है इसको भी इन्होंने अभी तक वेबसाइट पर नहीं डाला है और उम्मीदें बहुत कम है, बहुत कम है कि ये वेबसाइट पर 2022 वाला पेपर डालें, क्योंकि इनके पास समय नहीं है और उन्हीं सभी क्वेश्चंस को वो कहीं ना कहीं घुमा फिरा करके आपको 2023 वाले पेपर में देने वाले हैं। इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि ये पेपर पास करना आपके लिए बेहद आसान हो सकता है अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर जो कि पिछले दो साल में हुए हैं ऑनलाइन वाला, केवल उसी को अगर आप सॉल्व कर लें, उसी को केवल देख लें, तो भी आप मान करके चलिए कि 120 से ज़्यादा ही नंबर पा लेंगे, इससे कम नहीं आएगा आपका, क्योंकि इनके पास समय नहीं है और वो कैसे भी करके उसी क्वेश्चंस को इधर उधर थोड़ा बहुत चेंज करके आपको आने वाले जुलाई 2023 की परीक्षा में देखने को मिलेगा। 100% ये तय है। इसी वजह से ये पुराने पेपर को रिमूव किए हैं और नए पेपर को अपने वेबसाइट पर नहीं डाल पा रहे हैं, क्योंकि ये प्रैक्टिकली संभव ही नहीं है कि इतने कम समय में नए पेपर्स को सेट कर लिया जाए। तो वही क्वेश्चंस रहेंगे, कुछ थोड़े बहुत चेंजेज आपको देखने को मिलेंगे। तो अगर आपके पास 2021 वाला और 2022 वाला पेपर है तो आप जरूर देख करके जाइएगा, आपका केवल पेपर देखने मात्र से 120 प्लस नंबर आ सकता है। अगर आप चाहें, मैं ये नहीं कह रहा कि मेरे ही वीडियो देखिए, अगर आप चाहें तो 2021 वाले सारे paper shift wise, subject wise मैंने कंप्लीट पेपर सॉल्यूशन करा दिया, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। 2022 वाला इनके वेबसाइट पर आया ही नहीं, तो मेरे लिए भी ये इम्पॉसिबल है कि मैं उसके पेपर को सॉल्व करा पाऊँ। अगर आपके पास है तो आप career bit के ऑफिशियल मेल आईडी पर सेंड कर सकते हैं, मैं उसको सॉल्व करा दूंगा, लेकिन इनकी वेबसाइट पर नहीं है तो अवेलेबल हो पाना बहुत मुश्किल है। तो अगर आपके पास है, जैसे कि बहुत सारे लोगों ने अपना रिस्पॉन्स की डाउनलोड किया होगा तो वो उनके पास अलग-अलग शिफ्ट का होगा, तो अगर आप चाहेंगे तो career bit का जो ऑफिशियल मेल आईडी है उस पर जब आप मेल करेंगे तो मैं उस पेपर को सॉल्व करा दूंगा। हालांकि 2021 के सभी शिफ्टों का मैंने सॉल्व करा दिया, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया, ठीक है। और career bit का जो ऑफिशियल मेल आईडी है, आप अबाउट सेक्शन में जाएंगे, career bit पेज, पेज पर जाएंगे और उसके बाद से, अ, अबाउट सेक्शन सबसे कॉर्नर में लास्ट में आता है, वहां पर जाएंगे तो वहां पर इंक्वायरी करके लिखा होगा, वहां पर मेल आईडी दिया गया है, वहां से जाकर के आप मेल आईडी ले सकते हैं। और अगर आप चाहें तो 2022 वाला पेपर आप सेंड करेंगे तो मैं उसको सॉल्व करा दूंगा, ठीक है, क्योंकि मेरे पास 2022 वाला पेपर है नहीं, क्योंकि इनकी वेबसाइट पर डाला नहीं गया और 2021 वाला मैंने सॉल्व करा दिया है। तो मैंने आपको रीजन बता दिया कि क्यों ये आसान हो सकता है, क्योंकि दो साल का जो पेपर है निश्चित तौर पर उन्हीं में से इनके द्वारा दिया जाएगा और इस वजह से अगर उन सभी पेपर्स को आप गो थ्रू हो जाते हैं तो निश्चित तौर पर आपके मार्क्स 120 प्लस कहीं नहीं गए हैं। उम्मीद करता हूं आपको ये अपडेट पसंद आई होगी। ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।